Hello everyone, welcome to Study with Gyan Prakash. तो दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही स्पेशल है। 23, 24 और 25 अगस्त को UP Police Cosntabel की जो परीक्षा हुई है, 6 शिफ्टों में परीक्षा हुई है और सभी 6 शिफ्टों में जीएस के जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं सभी प्रश्नों को एक साथ आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। और ये भी है कि ये वीडियो बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें जो भी प्रश्न पूछे गए हैं उनकी पूरी व्याख्या भी आपको मिल रही है, तो आपकी तैयारी और भी बेहतर हो जाएगी। एग्जाम से पहले ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। पूरा प्रश्न आप जरूर लगाइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। और सबसे पहले देखो, ये जो प्रश्न पत्र आपके सामने है इसमें हम क्या पढ़ रहे हैं कि 23 अगस्त को जो परीक्षा हुई थी, 23 अगस्त शिफ्ट 1 की जो परीक्षा हुई है, शिफ्ट 1 में जो आपके जीएस के प्रश्न पूछे गए हैं उन्हीं प्रश्नों को हम यहाँ पर हल कर रहे हैं। तो बिल्कुल टू द पॉइंट चलेंगे और जहाँ भी आवश्यकता पड़ेगी पूरी व्याख्या देखेंगे और शीघ्रता से आगे बढ़ेंगे। तो देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन स्टार्ट हुए थे जीएस के, वो क्वेश्चन नंबर 113 से स्टार्ट हुए थे। द स्कारलेट लेटर ये किसने लिखा है, तो आपके ऑप्शन में है। मैं यहाँ पर केवल आपको क्वेश्चन आंसर के फॉर्मेट में ही प्रश्नों को डिस्कस करूंगा ताकि आपका समय ज़्यादा ना लगे। तो द स्कारलेट लेटर ये किताब लिखी गई किसके द्वारा, तो फ्रेंड्स ये किताब है हाउथ्रोन के द्वारा लिखी गई है, यानी कि नथाइल हाथ्रोन, ये ऑप्शन डी इसका सही है। उपयोगकर्ताओं के बीच लगातार संचार को प्रोत्साहित करने के लिए किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ने स्ट्रीक्स नामक सुविधा को उपलब्ध कराया है, तो ये है आपका उत्तर स्नैपचैट। पल्लव राजवंश की राजधानी कहाँ स्थित थी, तो फ्रेंड्स जो पल्लव राजवंश है इसकी राजधानी थी कांचीपुरम, ध्यान दीजिएगा कांचीपुरम। और पल्लव वंश ये 275 बीसी में इसकी स्थापना हुई थी और ये आठ सौ सत्तानवे एडी तक स्थापित रहा और दक्षिण भारत के कुछ हिस्सों पर इसने शासन किया था। पल्लव वंश का संस्थापक कौन था, तो सिंह विष्णु, नाम याद रखिएगा, सिंह विष्णु जो था वो पल्लव वंश का संस्थापक था। एफएसबी यानी कि वित्तीय स्थिरता बोर्ड का काम क्या है, तो फ्रेंड्स एफएसबी इसमें कुल मिला के 68 सदस्य संस्थाएं हैं और इसका जो उद्देश्य है वो क्या है, ये वित्तीय स्थिरता को सुनिश्चित करता है, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट है। अगला क्वेश्चन था कि जीएसटी के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में कौन चुना गया है, तो फ्रेंड्स इसका आंसर है ऑप्शन डी अमिताभ बच्चन। कौन सी रेखा फ्रांस और जर्मनी के बीच की सीमा है, तो देखो ये जो बनाई गई थी यहाँ पर सिगफ्रीड लाइन, ये फ्रांस और जर्मनी के बीच की सीमा मानी जाती है सिगफ्रीड लाइन, इसको वेस्ट वाल के नाम से भी जानते हैं, वेस्ट वाल। अगला क्वेश्चन देखिए, विदेश व्यापार महानिदेशालय यानी कि डीजीएफटी किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है, तो फ्रेंड्स ये जो ministry of commerce and industry है, वाणिज्य उद्योग मंत्रालय, इसी के अंतर्गत आएगा आपका डीजीएफटी, यानी कि ऑप्शन डी करेक्ट है।
परमाणु ऊर्जा के उत्पादन के लिए कौन सा तत्व आवश्यक है? तो आपको पता है कि बिना यूरेनियम के परमाणु ऊर्जा उत्पन्न नहीं हो सकती है, तो ऑप्शन डी करेक्ट है। नोएडा जो है यह उत्तर प्रदेश के किस शहर के अंतर्गत आता है, किस जिले के अंतर्गत आता है? तो नोएडा शहर जो है ये गौतम बुद्ध नगर में आता है, विकल्प डी सही है। विश्व डाक दिवस अभी हाल ही में मनाया गया था, मैंने पढ़ाया भी था आपको। विश्व डाक दिवस ये कब मनाया गया? तो दोस्तों ये मनाया गया 9 अक्टूबर को, यानी कि ऑप्शन डी करेक्ट है। जून 2024 तक संघ गृह मंत्रालय का प्रमुख ये अमित शाह जी ही हैं, ऑप्शन डी करेक्ट है। इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? तो ये तो बिल्कुल रटा हुआ प्रश्न है, इसकी स्थापना होती है 1885 में, ऑप्शन डी यहाँ पर सही था। भारत का पहला हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? अगर आप नेट पर सर्च करेंगे तो आपको बमरौली प्रयागराज भी देखने को मिलेगा, लेकिन इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी बॉम्बे मुंबई में। ठीक है, बॉम्बे मुंबई में, और इसकी स्थापना हुई थी 1928 में, क्योंकि विकल्प में यहाँ पर प्रयागराज है नहीं। हालांकि इलाहाबाद एयरपोर्ट जो था वो 1919 में ही बना था, लेकिन वो विकल्प में नहीं है, तो इस, इसका उत्तर बनेगा बॉम्बे मुंबई। इसके बाद है भारत में व्यवसायों के लिए सेवाओं हेतु तो जीएसटी पंजीकरण के लिए जो थ्रेशोल्ड लिमिट है वो क्या है? तो ये होती है आपकी 20 लाख, यानी कि विकल्प ए सही है। अगला क्वेश्चन है, डैश में दुर्भावनापूर्ण फाइलों वाली छवियों का उपयोग हैकर को आपके खाते की जानकारी चुराने या आपके कंप्यूटर को संक्रमित करने में मदद करने के लिए किया जाता है। तो यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने इमेज फिशिंग को उत्तर माना होगा, जो कि गलत है। ये आपका होता है कैट फिशिंग, ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही है, कैट फिशिंग। क्रोएशिया की राजधानी पूछा था और क्रोएशिया की राजधानी है जागरेब, यानी कि ऑप्शन सी करेक्ट है। आतंकवाद से लड़ने में सूचना साझा करना किन तरीकों से महत्वपूर्ण हो जाता है? तो दोस्तों यहाँ पर जो आपका विकल्प है, चार विकल्प दिए गए हैं, काफ़ी लंबे लंबे विकल्प हैं, इसमें सही उत्तर क्या बनेगा? तो देखो फ्रेंड्स, इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, यह अधिकारियों को संभावित खतरों को अधिक तेजी से पहचानने में सहायता करता है, तो विकल्प सी सही है। भारत के किस पड़ोसी देश को थंडर ड्रैगन की भूमि कहा जाता है? पुराना प्रश्न है, आपको पता ही इसका उत्तर क्या होगा, भूटान होगा, ऑप्शन बी। कौन सा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म नहीं है? तो इंस्टाग्राम तो है, ट्विटर भी है, फेसबुक भी है, गूगल, ये आपका उत्तर बनेगा ऑप्शन बी। किस प्रकार का प्रदूषण संवर्ध त्वरित यूट्रोफिकेशन है? तो ये यूट्रोफिकेशन जो है ये आता है जल प्रदूषण के अंतर्गत, यानी कि विकल्प बी सही है। 1946 के विमुद्रीकरण के दौरान आरबीआई के गवर्नर कौन थे? तो जब 1946 में डीमोनेटाइजेशन किया गया था उस समय जो आरबीआई के गवर्नर थे वो थे सीडी देशमुख, चिंतामण द्वारकानाथ देशमुख, यानी कि विकल्प करेक्ट है सी। भारतीय संविधान का कौन सा भाग राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों से संबंधित है? तो आपको पता ही है कि जो भाग चार है वो director principle of state policy, जिसको आप डी Directive principle of state policy DPSP के नाम से जानते हैं, ठीक है। और इसमें जो आपका अनुच्छेद है कौन कौन सा है, तो देखो इसमें जो अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक है, 36 से इक्यावन तक के जो आर्टिकल्स हैं वो डीपीएसपी से जुड़े हुए हैं। ए लाइफ मिस स्पेंट ये किताब किसने लिखी है? तो दोस्तों ये जो किताब है 135 ए लाइफ मिस स्पेंट, ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की किताब है। मुझे लगता है कि क्योंकि ये इंग्लिश में नाम है ना, तो बहुत सारे लोगों ने इसको गलत किया होगा। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ने लिखी है ए लाइफ मिस स्पेंट। आसमान के नीलेपन का जो प्रमुख कारण है वो क्या होता है? तो दोस्तों ये होता है आपका आसमान के नीलेपन का जो मुख्य कारण है वायु के अणुओं द्वारा सूर्य के प्रकाश का विकिरण, श्वेत प्रकाश का विकिरण, ये तो गलत है, जलवाष्प की उपस्थिति ये भी गलत है, और वायु के कारण ये भी गलत है। विकल्प ए आपका यहाँ पर सही है, ठीक है। इसके बाद देखिए रमन सुब्बा राव, ये हाल ही में इनका इनकी डेथ हुई है, निधन हुआ है, तो ये एक क्रिकेटर थे, विकल्प ए आपका सही है। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? क्या पूछ रहे हैं? Name of the longest river in peninsular India. तो इसका उत्तर बनेगा यहाँ पर गोदावरी, यानी कि विकल्प ए। कई बार इसका ओरिजिन पूछ लेते हैं, त्र्यंबकेश्वर महाराष्ट्र से इसकी ओरिजिन है, याद रखिएगा। और इसी को बूढ़ी गंगा, वृद्ध गंगा भी कहा जाता है। एनएचआरसी का पूर्ण रूप पूछ रहा है, तो आसान था, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन, यानी कि विकल्प सी सही है। 1985 को कौन सा अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया था? तो 1985 को फ्रेंड्स घोषित किया गया था महिलाओं का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष, यानी कि विकल्प बी। क्वेश्चन नंबर 141 देखिए, अनुसंधान विधियां उत्तरदाताओं की प्रतिक्रियाओं के आधार पर उनसे गहन और आगे की जांच और पूछताछ में सहायता करती हैं, तो ये मिश्रित ऑप्शन ए करेक्ट है। बी आर आई का पूर्ण रूप पूछ रहे हैं, तो आपको पता ही है B R I belt road initiative, belt road initiative, belt and road initiative भी सही होगा। तो यहाँ पर जो आपका सही था ऑप्शन ए, ये आपका सही है। और देखो यहाँ पर क्वेश्चन है कि विशिष्ट व्यक्तियों को उस संगठन की सुरक्षा को खतरे में डालने की कोशिश करता है जिसके लिए वे काम करते हैं, मतलब एक तरीके से आपको ब्लैकमेल किया जाता है आ, साइबर के इस तरीके से, तो इसको क्या कहेंगे आप? तो दोस्तों इसको कहते हैं स्पीयर फिशिंग, स्पीयर फिशिंग कहेंगे इसे आप, ठीक है। ऑप्शन बी करेक्ट है। इसमें व्यक्तिगत फिशिंग हमला है और संगठन व्यक्ति को लक्ष्य बनाया जाता है, तो ऑप्शन बी करेक्ट है। पहली बार जो राष्ट्रीय कृषि नीति घोषित की गई थी वर्ष 2000 में घोषित की गई थी, इसका उत्तर है ऑप्शन सी। और संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार आयोग, यहाँ पर देखेंगे तो अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार कानून के प्रवर्तन के लिए संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार आयोग को संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद द्वारा कब प्रतिस्थापित किया गया था? तो इसका उत्तर है 2006 में, यानी कि विकल्प ए आपका सही है। 145 का विकल्प ए आपका यहाँ पर करेक्ट है।
अफ्रीका के आर पार दौड़ लगाने वाले पहले व्यक्ति कौन है? तो आपको पता ही है ना, इनका एक नाम और भी है, क्या नाम है इनको? आ, कहते हैं आ, गीजर, ठीक है, हार्डेस्ट गीजर, हार्डेस्ट गीजर के नाम से भी जानते हैं रस कुक को। इन्होंने अफ्रीका के आर पार दौड़ लगाई थी, तो विकल्प डी आपका करेक्ट है। भारतीय कृषि अनुसंधान ने भारत में संरक्षित बासमती किस्मों की खेती के लिए किस देश के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की है? तो पाकिस्तान के खिलाफ, ऑप्शन डी। कौन सा भारतीय राज्य अपनी अनूठी वारली चित्रकला के लिए जाना जाता है? तो महाराष्ट्र इसका उत्तर बनेगा, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है कि चिकनकारी, आपको पता ही होगा, लखनऊ, इसका उत्तर है लखनऊ। और महासागरीय अम्लीकरण का प्राथमिक कारण क्या है? मतलब primary cause of ocean acidification, तो ये होता है आपका समुद्री जल द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण, विकल्प ए आपका यहाँ पर करेक्ट है। तो ये जो प्रश्न है फ्रेंड्स, ये 23 अगस्त को पहली शिफ्ट में पूछे गए थे। अब आगे बढ़ेंगे और 23 अगस्त को जो सेकंड शिफ्ट हुई थी उसमें जो प्रश्न आए थे उन्हीं प्रश्नों को यहाँ पर हम देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और देखो यहाँ पर जो प्रश्न है ना वो 58 से स्टार्ट हो रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 58 से आपका जीएस स्टार्ट हो रहा है, तो डायरेक्टली पहुँचते हैं 58 पर और प्रश्नों को लगाते हैं। तो देखो क्वेश्चन क्या था कि यूडीएचआर मानव अधिकारों की सार्वभौम घोषणा का कौन सा अनुच्छेद उत्पीड़न से शरण लेने के अधिकार की गारंटी देता है? बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन यहाँ पर पूछ लिया गया था डेफिनेटली, और इसका उत्तर है अनुच्छेद 14, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल करेक्ट है। यूडीएचआर यानी कि मानव अधिकारों की सार्वभौम घोषणा का कौन सा अनुच्छेद उत्पीड़न से शरण लेने के अधिकार की घोषणा करता है? तो आर्टिकल 14 इसका बिल्कुल करेक्ट है, ध्यान दीजिएगा इस पर। इसके बाद एनपीए यानी कि नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स कहते हैं इसे, विकल्प इसका ऑप्शन ए है। सेरा नृत्य जो होता है ये यूपी के ललितपुर में होता है, तो इसका भी उत्तर है ऑप्शन सी। व्यापक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि का, इसको आप सीटीबीटी के नाम से भी जानते हैं, सीटीबीटी। तो सीटीबीटी इसका उद्देश्य होता है नागरिक और सैन्य दोनों उद्देश्यों के लिए सभी परमाणु विस्फोटों का प्रतिबंध, यानी कि ऑप्शन डी करेक्ट है। और देखो ये जो सीटीबीटी है ना, ये ban all nuclear explosion for both civilian and military purpose, यही वाला इसका उत्तर होगा, तो विकल्प डी पर जाइएगा। अर्जुन पुरस्कार किस क्षेत्र में उपलब्धियों के लिए? तो खेल से संबंधित है, ये तो आपको पता ही है। India wins India wins freedom, ये जो किताब है ये अबुल कलाम आज़ाद की किताब है। 2016 के विमुद्रीकरण के बाद आरबीआई को कितने प्रतिशत 500 और 1000 के नोट वापस मिल गए थे? तो 98.96% यानी कि विकल्प ए। अगला क्वेश्चन है 1993 में मानव अधिकारों पर विश्व सम्मेलन ने डैश को अपनाया था। तो देखो मानव अधिकारों पर विश्व सम्मेलन हुआ था 1993 में, तो इसका जो आंसर बनेगा वो क्या बनेगा? ये फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसको कहेंगे वियना डिक्लेरेशन, यानी कि वियना की घोषणा हुई थी, ऑप्शन सी करेक्ट है इसका।
किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए सीटों के आरक्षण को बढ़ाया था? तो ये था उन्यासीवां संशोधन। और ये कब हुआ था? उन्यासीवां संशोधन ये कब हुआ था? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। ये हुआ था 1999 में, 1999 में। लोकटक झील कहाँ मिलेगी आपको? मणिपुर में मिलेगी, ऑप्शन बी करेक्ट है इसका। प्रस्तावना में राष्ट्र की एकता और अखंडता शब्दों का उद्देश्य किस मौलिक सिद्धांत को बढ़ावा देता है? तो ये फ्रेटर्निटी को बढ़ावा देता है, बंधुता को बढ़ावा देता है। Unity and integrity of the nation in the preamble aim to promote which fundamental principle, that is बंधुता यानी कि फ्रेटर्निटी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है जो इंटरनेट के माध्यम से आने वाले सभी डेटा को फिल्टर करता है। तो 69 का ये फायरवॉल हो जाएगा उत्तर, ऑप्शन डी करेक्ट है। फिर अगला क्वेश्चन है, दर्शकों के साथ संवाद करने के लिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के रणनीतिक उपयोग के लिए क्या शब्द है? तो इसको सोशल नेटवर्किंग कहेंगे, सामाजिक नेटवर्किंग, ऑप्शन बी करेक्ट है। भूटान की राजधानी पूछ लिया था, देखिए आसान सा प्रश्न था, थिम्पू होती है। भारत में सबसे लंबा नदी पुल कौन सा है? ये तो आसान सा क्वेश्चन था, ढोला सदिया या भूपेन हजारिका पुल। इसकी लंबाई 9 किलोमीटर से भी ज़्यादा है, एग्जैक्टली देखा जाए तो 9.15 किलोमीटर है। और इसे ढोला सदिया क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये अरुणाचल प्रदेश के ढोला स्थान को असम के सदिया से कनेक्ट करता है। ठीक है, तो याद रखना ये जो सदिया है ये असम के तिनसुकिया जिले में आता है। अगला क्वेश्चन है कि सरकार ने केसीसी किसान क्रेडिट कार्ड योजना को अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानवे में स्टार्ट किया था। भारत और वियतनाम के बीच साझेदारी से उनके क्षेत्रीय सुरक्षा परिदृश्य में किस प्रकार परिवर्तन आएगा? तो दोस्तों यहाँ पर जो उत्तर है वो ऑप्शन सी है, रक्षा सहयोग और समुद्री सुरक्षा बढ़ाकर। ठीक है, तो 74 का ऑप्शन सी करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 75 है। अब देखो यहाँ थोड़ा सा कन्फ्यूजन है मुझे, ठीक है, तो मैं बता देता हूँ कि ये प्रश्न थोड़ा सा डाउट कर रहा है मुझे, वैसे इसका ऑप्शन सी ही मान के चलिए आप। जून 2024 तक लोकसभा में विपक्ष के नेता राहुल गांधी बने हैं, ऑप्शन ए करेक्ट है। तुगलकनामा ये किताब लिखी गई है अमीर खुसरो के द्वारा, अमीर खुसरो ने लिखा है तुगलकनामा। और तुगलकनामा किस भाषा में लिखी गई है? तो याद रखना कि यह फारसी भाषा में लिखी गई किताब है। और अमीर खुसरो का जन्म हुआ है बारह सौ तिरपन में, डेथ होती है 1325 में। अंतर्राष्ट्रीय अक्षय ऊर्जा एजेंसी I R E N A का क्या कार्य है? तो अंतर्राष्ट्रीय अक्षय ऊर्जा एजेंसी ये अक्षय ऊर्जा के उपयोग को बढ़ावा देती है, यानी कि अक्षय ऊर्जा, ये विकल्प ए आपका यहाँ पर सही है। और वैश्विक आतंकवाद विरोधी प्रयासों के समन्वय के लिए किस संगठन को जिम्मेदार माना जाता है? बहुत ही चालाकी से यहाँ पर फुल फॉर्म का लिखा गया होता ना, आप इसका आंसर, इसका आंसर आप पकड़ लेते, लेकिन यहाँ पर फुल फॉर्म नहीं था। तो U N C C T इसका फुल फॉर्म होता है United Nations Office of Counter Terrorism. बस इसका उत्तर बन जाता है आपका। दूध उत्पाद, ब्रेड आदि आवश्यक वस्तुओं पर जो जीएसटी है मिनिमम रखी गई है पाँच परसेंट। और चंद्रमा पर नासा के मानवयुक्त लैंडिंग मिशन को जो नाम दिया गया है और इसको नाम दिया गया है आर्टेमिस। अंतर्राष्ट्रीय थर्मोन्यूक्लियर प्रायोगिक रिएक्टर यानी कि आईटीईआर परियोजना का उद्देश्य क्या है? तो देखो इसका मतलब क्लियर है ना, थर्मोन्यूक्लियर, तो न्यूक्लियर का प्रयोग होगा इसमें परमाणु का, थर्मो मतलब ताप, तो ये प्रायोगिक रिएक्टर है और ये ऊर्जा उत्पादन के लिए परमाणु विखंडन बड़े पैमाने पर, कार्बन ये भी नहीं होगा, इसका उत्तर बनेगा ऑप्शन ए, ऊर्जा उत्पादन के लिए परमाणु विखंडन। ठीक है, फिर है कि 14 सितंबर ये राष्ट्रीय हिंदी दिवस होता है, आपको पता ही है। और भारत माला परियोजना, बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो गए होंगे इसमें। भारत माला परियोजना यह सड़क मार्ग से संबंधित है और यह परियोजना कब शुरू हुई थी आपको याद होगा ना, 2017 में शुरू हुई थी। 2022 तक इसका लक्ष्य था कि इसे पूरा कर लिया जाएगा। इसमें कुल 34,800 किलोमीटर नए राजमार्ग निर्माण की बात कही गई थी। प्रधानमंत्री मोदी ने स्टार्ट, इसे स्टार्ट किया था। कौन सा त्यौहार भारत में प्रकाश के त्यौहार के रूप में जाना जाता है? तो उत्तर है दिवाली। और भारतीय जीएसटी में किस प्रकार का कर प्रस्तुत किया गया है? तो ये सेवा कर होता है, गुड्स एंड सर्विस टैक्सेस, तो यहाँ पर बस सर्विस टैक्स समझ लीजिए। और किसने पहली बार बुनियादी शिक्षा का विचार प्रतिपादित किया था? बुनियादी शिक्षा के बारे में बात की थी सबसे पहले महात्मा गांधी जी ने। और भारत में 2020-21 में कौन सा राज्य मसालों का प्रमुख उत्पादक था? मुझे पका, मुझे पता है कि बहुत सारे लोगों ने गलत किया होगा, लेकिन कंफर्म हो जाइए कि मध्य प्रदेश इसमें सही उत्तर था। पहला life time disturbing the peace award, पहला life time disturbing the peace award तो ये दिया गया है सलमान रुश्दी को, ऑप्शन ए आपका करेक्ट है। सबसे कम लिंगानुपात हरियाणा में है, तो इसका उत्तर था ऑप्शन ए। जनसंख्या घनत्व ये क्या होता है? ये होता है ना कि कुल जनसंख्या बटे कुल क्षेत्र, संख्या बटे क्षेत्र, ऑप्शन सी इसका करेक्ट है। बायोमेट्रिक प्रौद्योगिकी का एकीकरण भारत के आंतरिक सुरक्षा ढांचे को कैसे बढ़ाता है? तो दोस्तों इसका उत्तर आप ऑप्शन सी को मान सकते हैं। 1928 में जो बारदोली सत्याग्रह हुआ था उसको लीड किया था सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने, और आपको पता ही है कि ये 1928 में हुआ था, तो तारीख थी 12 जून की। इसके बाद है 2021 में इंस्टाग्राम को इंटरनेट पर दुनिया में सबसे अधिक इस्तेमाल किए जाने वाले सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में चौथा स्थान मिला था, ऑप्शन डी। चीन ने तिब्बत पर आक्रमण किया था 1950 में, ऑप्शन बी करेक्ट है। किस जीव को जल प्रदूषण का जैव जैव संकेतक माना जाता है? तो जेबरा तो कोई मतलब नहीं, शेर, मेंढक, केचुआ होता है।
और इस प्रकार से ये 95 क्वेश्चंस थे। अब आगे बढ़ते हैं और 24 अगस्त की जो पहली शिफ्ट है ना, उसके प्रश्नों को देखते हैं, ठीक है। तो 24 अगस्त की ये पहली शिफ्ट है। पूछ रहे हैं कि ट्रोजन वायरस कई सोलर विंड्स ओरियन प्लेटफॉर्म पर डाला गया था, ये घटना कब की है? ये घटना है 2020 की, ठीक है। और सनबर्स्ट, ये इसका उत्तर था, सनबर्स्ट ट्रोजन वायरस को सोलर विंड्स ओरियन प्लेटफॉर्म पर डाला गया था, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट है। पृथ्वी के प्रथम सुपर कॉन्टिनेंट बड़े महाद्वीप का नाम था वालबारा, विकल्प ए करेक्ट है। कौन सा संगठन दुनिया के सबसे गरीब विकासशील देशों को ऋण और अनुदान प्रदान करता है? तो ये काम तो विश्व बैंक का है। वेदों में मानव अधिकार को किस अवधारणा से दर्शाया गया है? तो समानता। हर वर्ष किस दिन को विश्व कला दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये 15 अप्रैल इसका उत्तर बनेगा। और इसके बाद भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ बावन, आपको पता ही है ना, तीन सौ बावन ये राष्ट्रीय आपातकाल से जुड़ा हुआ है, तीन सौ बावन, तो बिल्कुल आपका उत्तर यहाँ पर बनेगा राष्ट्रीय आपातकाल। तो नए राज्य के गठन की घोषणा, ये तो आपका गलत है। लोकसभा, सीजेआई, ये हो गया आपका उत्तर ऑप्शन डी, ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट होगा, ठीक है। इसके बाद देखते हैं महिलाओं और एस सी एस टी समुदायों में उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार द्वारा कौन सा कार्यक्रम, ये था आपका स्टैंड अप इंडिया, यानी कि विकल्प ए। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हुई थी तेरह सौ छत्तीस में, किसने की थी? हरिहर और बुक्का ने की थी, विकल्प सी। मेगा शहर यानी कि मेगा सिटीज कौन से होते हैं जिनकी जनसंख्या 10 मिलियन से अधिक होती है, ऑप्शन सी करेक्ट है। किस भारतीय योजना का उद्देश्य असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों को 60 वर्ष की आयु के बाद न्यूनतम तीन हजार रुपये प्रतिमाह पेंशन प्रदान करना है? तो दोस्तों ये है आपका प्रधानमंत्री श्रम योगी Maandhan, option A. The Chronicles of Narnia जो किताबों की सीरीज है, ये सीरीज स्टार्ट की गई है सी एस लुईस के द्वारा, विकल्प बी। जन्म या आप्रवासन के माध्यम से, मतलब जितने लोग आ रहे हैं उतने लोग जा रहे हैं, तो जनसंख्या क्या होगी? शून्य होगी, ऑप्शन सी करेक्ट है। भारतीय तकनीकी और आर्थिक सहयोग आईटीईसी कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है? तो दोस्तों इसका जो उद्देश्य है क्या होगा? तकनीकी सहायता और प्रशिक्षण, तो विकल्प डी सही है इसका। भारत के जो जीएसटी मॉडल हैं इसमें स्ट्रक्चर्स कितने हैं? तो ये कुल पाँच हैं, आपको पता ही होगा। डब्ल्यूटीओ के वर्तमान महानिदेशक के बारे में पूछ रहे हैं तो नगोजी ओकोंजा इवेला। अब आपसे यहाँ पर मैं एक प्रश्न करूंगा, बताइए कि नगोजी ओकोंजा इवेला किस देश की हैं? किस प्रसिद्ध उपन्यास द गॉड फादर ये लिखी गई है मारियो पूजो के द्वारा, पढ़िएगा कभी मौका मिले, अच्छी किताब है।
पैन का मतलब होता है permanent account number, option C सही है। पृथ्वी की जलवायु प्रणाली के लिए ऊर्जा का प्राथमिक स्रोत सूर्य होता है, ये तो आपको पता ही है। भारत में वित्तीय आपातकाल घोषित करने का अधिकार, देखो बात क्या हो रही है, वित्तीय आपातकाल, इसका उल्लेख मिलता है अनुच्छेद 360 में। राष्ट्रीय आपातकाल अनुच्छेद तीन सौ बावन, और ये सारे अधिकार किसको हैं, तो राष्ट्रपति को हैं, ऑप्शन ए। फेसबुक ग्राहक सबसे अधिक महत्वपूर्ण सोशल मीडिया मार्केटिंग टूल में से एक, डैश के माध्यम से विशेष ऑफर और ऑन डिमांड प्रमोशन के बारे में पता लगा सकते हैं। तो देखो ये बहुत आसान तो नहीं था, और इसका उत्तर था social oomph, but I am not very sure, क्योंकि ये सारे ऑप्शन ही मैं पहली बार देख रहा हूँ। आपको पता हो तो बताना ज़रूर, ठीक है। वैसे मैं फेसबुक कम ही यूज करता हूँ, लेकिन जितना करता हूँ मुझे ये ऑप्शन मिले नहीं कभी। कौन सी बांग्लादेश की राजधानी है, तो आपको पता ही है, ढाका है। हर वर्ष किस दिन को अंतर्राष्ट्रीय निरस्त्रीकरण एवं अप्रसार जागरूकता दिवस के रूप में मनाया जाता है? 5 मार्च होता है ये, ऑप्शन ए। हाल ही में किस भारतीय हवाई अड्डे को यूनेस्को के 2023 प्रिक्स वर्सल्स में मान्यता मिली है? तो ये आपका कैंपेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है, जो कि स्थित है आपके बेंगलुरु में, और सी ही इसका उत्तर बनेगा। Human rights and inhuman wrongs, ये जो किताब है लिखी गई है वी आर कृष्णा अय्यर के द्वारा, ऑप्शन सी करेक्ट है। कौन सा अंतर्राष्ट्रीय समझौता ओजोन परत के क्षरण के लिए जिम्मेदार अनेक पदार्थों के उत्पादन को चरणबद्ध तरीके से समाप्त करके ओजोन परत का संरक्षण करने पर केंद्रित है? ये आपका मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है, यानी कि विकल्प सी, डी सही था आपका मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना। दिल्ली का पहला सुल्तान कौन था? दिल्ली का पहला सुल्तान बना था Qutubuddin Aibak, option D correct है। नाइट्रोजन की खोज की गई थी किसके द्वारा? तो फ्रेंड्स नाइट्रोजन की खोज कब की गई, ये भी प्रश्न एग्जाम में आ सकता है। तो इसका उत्तर हो जाएगा डैनियल रदरफोर्ड, और ये खोज हुई थी 1772 में। कौन सा जीएसटी सामान्य पोर्टल है? तो G S T dot G O V dot in, ये जीएसटी का सामान्य पोर्टल है। ब्लू माउंटेन भारत में कहा जाता है नीलगिरी को, और भी बहुत सारे माउंटेन हैं जिनको ब्लू माउंटेन कहते हैं, लेकिन भारत में नीलगिरी को ही ब्लू माउंटेन कहा जाता है। व्यापार घाटा मतलब जब आप मंगाएं ज़्यादा और बेचें कम, तो आयात ज़्यादा निर्यात कम, तो ये होगा आपका व्यापार घाटा। उत्तर प्रदेश में कुश्ती पारंपरिक रूप नाम, मतलब इसमें क्या होता है कि कुश्तीबाज विशेष रूप से तैयार मिट्टी के गड्ढे में अभ्यास करते हैं, तो ये तो कुश्ती पहलवानी होती है ना, आपको याद होगा दंगल दंगल। फिर है कि किस संस्था ने रेत और धूल तूफान कृषि में समन, इंग्लिश में पढ़िए याद रहेगा, sand and dust storms a guide to mitigation adoption policy and risk management measures in agriculture. तो ये यूनाइटेड नेशन की जो संख्या, संस्था है ना, F A O, food and agriculture organisation के द्वारा इसे जारी किया गया था, ऑप्शन सी करेक्ट है। पृथ्वी का एल्बिडो, अच्छा एल्बिडो क्या होता है ये बताओ। एल्बिडो के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। पृथ्वी पर जो गर्मी आती है सूर्य प्रकाश के रूप में और जो वापस जाती है उसमें जो अंतर होता है उसे कहते हैं एल्बिडो। तो एल्बिडो किससे प्रभावित होता है? तो वायुमंडल में धूल के कणों से ज़्यादा प्रभावित होता है। हालांकि बहुत सारे कारक हैं, लेकिन यहाँ पर सही उत्तर ऑप्शन डी माना जाएगा। डीएनए की संरचना किसके द्वारा खोजी गई थी? तो रोजालैंड फ्रैंकलिन के द्वारा, ऑप्शन ए करेक्ट है। और आ, ये भी है कि इसे कब खोजा गया था, तो उन्नीस सौ तिरपन में, ठीक है, ये भी याद रख लो, हो सकता है एग्जाम में इस बार यही आ जाए। फिर अगला क्वेश्चन है आपका कि भारत में विमुद्रीकरण का समर्थन करने वाली बैंक, तो आरबीआई। और किस साइबर अपराध में संवेदनशील जानकारी का खुलासा करने के लिए व्यक्ति को धोखा देना शामिल है? मतलब ऐसा कौन सा साइबर अपराध है जिसमें संवेदनशील जानकारी का खुलासा करने के लिए व्यक्तियों को धोखा दिया जाता है? तो इसे कहते हैं, क्या कहते हैं, हैकिंग में तो सिस्टम ही हैक हो जाता है ना, इसमें आप धोखा क्या दे रहे हैं। मालवेयर, फिशिंग और साइबर बुलिंग। तो फिशिंग का मतलब होता है चारा देके फंसाना, यही इसका उत्तर बनेगा। साहित्य में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय, तो यहाँ पर देखो सी वी रमन, इनको विज्ञान में मिला था, फिजिक्स में मिला था, और साहित्य के लिए मिला था रविन्द्रनाथ टैगोर को, तो ऑप्शन डी करेक्ट है, 1913 में मिला था उनको। स-, जो किताब थी वो थी कौन सी? गीतांजलि। जर्मनी की राजधानी बर्लिन है, ऑप्शन सी। तो फ्रेंड्स ये शुरू के तीन शिफ्ट हैं, बाकी के जो तीन शिफ्ट हैं उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में है, तो जाकर आप अभी देख लीजिए। पहला शिफ्ट, दूसरा शिफ्ट, सब मिला के जो छह शिफ्टों की परीक्षा हुई है सभी के जीएस आपको एक साथ यहाँ पर दिए गए हैं। सभी को बेस्ट ऑफ लक, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, और बताइएगा जरूर कि यहाँ से आपको कितनी हेल्प मिली, ठीक है। और अगर आपको पीडीएफ नहीं मिल पाई है क्वेश्चन पेपर की, तो आप study with Gyan Prakash dot com पर चले जाइएगा, वहाँ पर आपको छः शिफ्टों की जो पीडीएफ है वो उपलब्ध करवा दी गई है। Thank you.